हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आप डॉलर की हालत देख रहे हैं कितनी मजबूत हो चुकी है और इसके कंपैरिजन में जो हमारा इंडियन करेंसी है वो पूरी तरीके से क्या हो गया है, कमज़ोर हो गया है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको करीबन 80 डॉलर के आसपास रेट पहुँचते हुए देखने को मिल रहा है। खैर आज गिरावट है, ठीक है, ये बहुत बढ़िया बात है। और अगर देखें तो ये कंटिन्यूसली हाई पे हाई बनाता जा रहा है। अब यूएस में ऐसा क्या चल रहा है जिसके कारण दोस्तों डॉलर की कीमत बढ़ रही है, ठीक है, और भारत में ऐसा क्या चल रहा है जिसके कारण दोस्तों हमारे करेंसी की जो प्राइस है वो घट रही है, समझ में नहीं आ रहा। अभी दोनों देश इक्वल है, ठीक है, वहाँ पर भी रेट हाइक किया जा रहा है, हमारे यहाँ भी रेट हाइक किया जा रहा है, ठीक है। अब ये है कि वहाँ पर अग्रेसिव तरीके से रेट हाइक किया जा रहा है और यहाँ पर आम जनता को देख के रेट हाइक किया जा रहा है। तो क्या यहाँ पर भी अग्रेसिव तरीके से रेट हाइक करके इन सभी चीज़ को दोस्तों बढ़ावा दिया जा सकता है? काफ़ी जगह आप देख रहे होंगे दोस्तों, जो व्यक्ति stock market से जुड़ा हुआ है, ठीक है, उसको थोड़ा बहुत तो नॉलेज है, ठीक है, कि इंडियन रुपीज़ क्यों गिर रहा है या मान लीजिए डॉलर क्यों बढ़ रहा है। लेकिन दोस्तों जो व्यक्ति नहीं जुड़ा है और जो न्यूज़ चैनल पे, ठीक है, न्यूज़पेपर पे या मीम्स देखता है, वो दोस्तों हमेशा अलग-अलग बात करता है और गलत बात करता है कि गवर्नमेंट इसके खातिर कुछ कर नहीं रही है, आरबीआई इसके खातिर कुछ कर नहीं रही है। ऐसा नहीं है दोस्तों। देखिए गवर्नमेंट सेंट्रल में कुछ भी हो, ठीक है, कोई भी हो, लेकिन दोस्तों सभी चीज़ क्या होती है, सभी अपने हिसाब से काम करते हैं, सब बचाने की सोचते हैं। देखिए अभी इकोनॉमी को कंट्रोल करने का सोच रहे हैं, जीडीपी को कंट्रोल करने का सोच रहे हैं, महंगाई को कंट्रोल करने का सोच रहे हैं, ठीक है। सभी चीज़ दोस्त, सभी पार्टी क्या करती है, यहाँ पर कंट्रोल करना चाहती है, लेकिन वो कंट्रोल नहीं हो पाता है। तो किसी ना किसी रीज़न से दोस्तों वो एक आम व्यक्ति को झटका ज़रूर मिलता है। जैसे कि अभी आपने देखा होगा कि रेट हाइक पे भी झटका मिला है, डीजल पेट्रोल का जब रेट हाइक हुआ उससे भी उनको झटका मिला, और आज दोस्तों इंडियन रुपीज़ का जो प्राइस है वो गिर रहा है और डॉलर का बढ़ रहा है, तो यहाँ पर भी उन्हें झटका मिल रहा है। अगर आप बाकी की कंट्रियों की हालत देखेंगे, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे निफ्टी छोटे से पॉजिटिव वे में, मतलब आधे परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी के साथ क्लोज हुआ है। निफ्टी फिफ्टी, बीएसई सेंसेक्स आप देख सकते हो, बैंक निफ्टी भी। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो इंडियन विक्स में आज गिरावट थी तो मार्केट अच्छा रहा। बाकी आप यूएस के मार्केट देख सकते हो, कनाडा मार्केट आप देख सकते हो, सब में हमें गिरावट दिख रही है। देखिए दूसरे जो मार्केट है उनमें हरियाली है, रात में हो सकता है कि यूएस मार्केट ओपन हो जब उसमें भी हरियाली देखने को मिले। तो देखिए प्रेशर सभी जगह है। ये देखिए जितने भी हमारे एशियन मार्केट थे सब में प्रेशर देखने को मिला, जो सब प्रेशर के साथ क्लोज हो गए। हाँ ठीक है, उसके साथ आप नीचे के भी मार्केट देख सकते हैं। तो प्रेशर दोस्तों सभी जगह है, तो जिसके लिए मैं आप लोगों को यही बोलूँगा कि आपको परेशान बिल्कुल भी नहीं होना। देखिए आगे, देखिए पहले इतनी कंडीशन बेकार नहीं थी, आज से 10 साल या 20 साल पहले आप देख रहे होंगे, ठीक है। जैसे जैसे दोस्तों सभी चीज़ ग्रोथ हो रही है, ठीक है, सभी चीज़ का दोस्तों जो रेट है वो बढ़ रहा है। आप आपके नॉर्मल ज़िंदगी के ऊपर भी आप देखेंगे, ठीक है, आपकी फैमिली जब छोटी थी, जब कितना खर्चा होता था, जब आप खुश रहते थे, ठीक है, क्योंकि बहुत कम खर्चा होता था। आज आपकी फैमिली बढ़ चुकी है तो आपका खर्चा भी बढ़ चुका है। तो यही चीज़ दोस्तों पूरे ग्लोबली मार्केट के साथ हो रहा है या पूरे देश के साथ हो रहा है, आप ये बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसी के कारण दोस्तों आज स्टॉक मार्केट में प्रेशर है, आने वाले दस साल बाद भी प्रेशर रहेगा, ठीक है। ठीक है, आज स्टॉक मार्केट सोलह हज़ार के करीब चल रहा है, आने वाले दस साल बाद वो छब्बीस हज़ार के करीब चलेगा, ठीक है। प्रेशर तब भी रहेगा, प्रेशर अभी भी है। यही न्यूज़ दोस्तों अभी भी चल रही है, पहले भी चलती थी और आगे भी यही न्यूज़ चलेगी, ठीक है। ये चीज़ कभी ख़त्म नहीं होने वाली है, लेकिन स्टॉक मार्केट आगे भी बढ़ेगा, ठीक है। हमारा इंडियन करेंसी भी आगे बढ़ेगा, डॉलर भी आगे बढ़ेगा, ठीक है, डीजल पेट्रोल के रेट भी आगे बढ़ेंगे, महंगाई भी आगे बढ़ेगी, सब चीज़ बढ़ेगा। लेकिन दोस्तों उस हिसाब से जो इनकम है वो भी हमारी बढ़ेगी, ठीक है। इस चीज़ पे थोड़ा फोकस रखिएगा। अब हम कुछ स्टॉक्स देखते हैं, ठीक है, जो हमारे लिए मंडे को पोर्टफोलियो में रखने पे दोस्तों हमें मजबूर कर सकते हैं कि हमें इसको पोर्टफोलियो में रखना ही है। क्यों? क्योंकि उनमें काफ़ी अच्छा डीप आया हुआ है, हम आराम से उन स्टॉक को दोस्तों क्या कर सकते हैं, अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए एक एक करके सभी स्टॉक को देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों जो हमारा फर्स्ट स्टॉक है वो माइंडट्री का है। इसे हमने बढ़िया से पोर्टफोलियो में जगह देना चाहिए। इसने हमें काफ़ी बड़ा मौका दिया है डीप का, ठीक है। हाई इसका बावन बिक का लगभग पाँच हज़ार से ऊपर का है और ये स्टॉक अभी अट्ठाईस सौ उनतीस सौ रुपये पे चल रहा है। और लास्ट कुछ दिनों से दोस्तों बढ़िया से वो कंसोलिडेट भी कर रहा है, ठीक है। मतलब हमें एक बोल सकते हैं कि हमें बढ़िया से मौका भी दे रहा है, ठीक है। तो इस मौके का हमें दोनों हाथ से फ़ायदा उठाना चाहिए। आप यहाँ पर देख सकते हैं बढ़िया से बार बार वो अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास का सपोर्ट ले रहा है, ठीक है, और बार बार ऊपर बढ़िया से रिजेक्शन बना रहा है तीन हज़ार रुपये के लेवल के आसपास। अगर हम देखेंगे तो मई, मई का जो मंथ चल रहा था मिड से लेके अभी तक, अभी जून मिड आ चुका है, मतलब दोस्तों करीबन ढाई तीन महीने हो चुके हैं। स्टॉक एक ही जगह पे क्या कर रहा है, बढ़िया से टाइम बिता रहा है। जब यहाँ पर ब्रेकआउट आएगा ना तो स्टॉक फिर रुकने का नाम नहीं लेगा, क्योंकि उसके बाद रुकने वाले लेवल कहीं पर नहीं है, खाली एक चार हज़ार चार सौ का है, जो भी हमें बहुत जल्दी ये ब्रेक करते देखने को मिल सकता है। तो माइंडट्री को दोस्तों बिल्कुल भी इग्नोर मत करिएगा, इसको मंडे को अपने पोर्टफोलियो में जरूर जगह दीजिएगा, ठीक है। चलिए सेकंड स्टॉक देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड स्टॉक है दोस्तों लार्सन एंड टोब्रो इन्फोटेक, जिसे हम एलटीआई के नाम से जानते हैं। इसके भी नंबर आ चुके हैं, बढ़िया नंबर रहे हैं दोस्तों इसके भी, ठीक है। और ये स्टॉक भी दोस्तों सेम माइंडट्री के जैसा क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। सब ये दोनों कंपनी एक ही ग्रुप से बिलोंग करती है, एल एन टी ग्रुप से, ठीक है। माइंडट्री भी उसकी ही खरीदी हुई कंपनी है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है, कि यहाँ पर उनचालीस सौ रुपये के सपोर्ट के आसपास घूम रहा है और यहाँ पर चार हज़ार रुपये, साढ़े चार हज़ार, मतलब चार हज़ार चार सौ रुपये के रिजेक्शन के आसपास घूम रहा है। मतलब ये पाँच सौ रुपये का जो रेंज है स्टॉक का, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्टॉक समय बिता रहा है। लगभग इसमें भी ढाई तीन महीने हो चुके हैं।
जब ये स्टॉक भी दोस्तों यहाँ से एक रिवर्सल देके ब्रेकआउट देगा, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आपने पोजीशन बनाई, अभी प्राइस है उनचालीस सौ सत्तर रुपये के आसपास का, तो इतने पॉइंट का जो प्रॉफिट है वो तो ऐसे ही मिल जाएगा। यहाँ पर जब ब्रेकआउट मिलेगा ना तो स्टॉक दोस्तों अपने एक नई हाई पे आने की सोचेगा। जैसे कि देखिए फिर एक यहाँ पर 6400 का इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है, 6400 का। उसके साथ ही अगर आप ऊपर देखेंगे ना तो ऊपर तो बढ़िया दोस्तों 7600 का लेवल है, जो आराम से मार्केट के हिसाब से क्या होगा, ब्रेक हो जाएगा, ठीक है। तो जिसके लिए आप इसको भी क्या करिएगा, अपने पोर्टफोलियो में बढ़िया से जगह दीजिएगा, क्योंकि मोमेंटम मार्केट में अभी बहुत इंटरेस्टिंग देखने को मिल रहा है। नीचे वॉल्यूम की कंडीशन भी आप देख के चल सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्टॉक देखते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा थर्ड स्टॉक है दोस्तों टाटा एलेक्सी, जिसने भर भर के अपने शेयर होल्डर को रिटर्न दिया है। बताने की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, सभी जन इसका नाम बहुत बढ़िया से जानते हैं, नहीं भी जानते तो मंडे को इसको उठा के पोर्टफोलियो में जगह दे दीजिए। 8000 का स्टॉक है, लेकिन रिटर्न आप देखेंगे ना तो कई गुना लाखों में है, ठीक है। अब देखिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पे काफ़ी ज़्यादा स्टॉक ने समय बिताया, जो लगभग साढ़े सात हज़ार रुपये का था। वहाँ से रिवर्सल लेके ऊपर जाने की कोशिश करी, नहीं जा पाया। 8000 के ऊपर काफ़ी ज़्यादा समय बिताया, क्योंकि ये भी एक उसका रिजेक्शन पॉइंट था। उसके साथ ही नीचे आया, नीचे आने के बाद लगभग दोस्तों फिर से वो ऊपर गया और आज की डेट में भी स्टॉक ने एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखा है। इस कंपनी का भी नंबर आया, नंबर बहुत ही शानदार आते हमें आज की डेट में मतलब कल की डेट में देखने को मिला। और दोस्तों ये कंपनी भी एक मिड कैप IT company से बिलोंग करती है, तो ज़रूर दोस्तों हमें इस कंपनी के ऊपर भी बढ़िया से फोकस रखना चाहिए, ठीक है। तो ये जो तीनों कंपनी है दोस्तों, इन तीनों कंपनी को अगर आप उठा के अपने पोर्टफोलियो में जगह दे दोगे तो आपको बहुत अच्छा दोस्तों रिटर्न मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये दोनों तीनों कंपनी दोस्तों क्या है, बहुत ही अच्छी है और तीनों कंपनियों की फंडामेंटल कंडीशन जब आप चेक करने जाओगे आपको बहुत बढ़िया देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि तीनों एक मिड कैप IT company है दोस्तों और तीनों बहुत अच्छे ग्रुप से बिलोंग करती है। टाटा एलेक्सी टाटा ग्रुप से बिलोंग करती है और दोनों जो कंपनी इससे पहले मैंने आपको अपडेट की थी ये एल एन टी ग्रुप से बिलोंग करती है और इनका परफॉर्मेंस आगे हमें फ्यूचर में भी बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए एक बेहतरीन अपडेट। तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।